एलो एन वेलकम स्वागत है आपका मेरी यूटूब चैनल में आज मैं आपको बताऊंगा कि आप विंडो की होस्ट फाइल को कैसे इडिट कर सकते हैं तो चलो स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो होस्ट फाइल ज्यादा तर हम क्रेक वर्जन जब यूज करते हैं तब हमको इ विंडोस पर और फाइल एक्स्प्लोरल ओप्शन को खोलना है फिर आपको व्यू टेप पर जाना है और यहाँ पर आपको शो हिड़न फाइल पर सिलेक करना है और यहाँ पर अपलाए करके ओके कर देना है बाद में आपको जाना है विंडोस की ड्राइव सी पर और यहाँ पर आपको विंडोस सी में जाना है विंडोस पर फिर बाद में आपको जाना है सिस्टम 32 पर जो आपको यहाँ पर दिखेगी सिस्टम 32 और फिर बाद में आपको जाना है ड्राइव वर्स पर जो यहाँ पर बिलेगे आपको फोल्डर में यहां पे आपको Windows के वोस्ट फाइल मिल जाएगी यह वोस्ट फायल को आपको कॉपी करना है और तो इसको चेंज करने के लिए हम को यहां पे डेस्टोप पर पेश्ट करना है अब आपको यह देखना है कि यह फाइल read only है की नहीं तो आपको check करने के लिए जाना है property पर और यहाँ पर अगर यहाँ पर read only check है तो आपको uncheck करना है और यहाँ पर apply करके okay पर करना है okay फिर बाद में हमको यह change करने के लिए double click करना है और not paid पर open करना है फिर आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने अल्रेड़ी यह files डाली हुई है तो आप देख सकते हो यह फिर से बे यह files यह मैंने files filmora जो editing software है उसको crack करने के लिए यहाँ पर host file में डाली है तो आप किसी भी अगर crack करने के लिए host file को edit करना चाते हैं तो आप ऐसे edit कर पायागे तो आपको जैसे कि यहाँ पे मैं यह host फाइल डालना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं copy करूँगा और फिर बाद में यहाँ पे मैं paste कर दूँगा ठीक है फिर आपको कुछ नहीं करना यहाँ पे file और save पर click करना है फिर यहाँ पे close करना है अब यह file को हम अपनी original file से replace करेगे तो यहाँ पे यह file लेके यहाँ पे हम यह replace करेगे और यहाँ पे continue उपर click करेगे यह अब हमारी file post file edit हो चुकी है और आप देखना चाहते हो तो यहाँ पे double click करके देख सकते हो कि यहाँ पे हमारा जो ट्रेक का जो डोमेन था तो वो उने यहाँ पे डाल दिया है तो एसे आप अपने पोस्ट फाइल को एडिट कर सकते हो और ने ने वीडियो में लाता रहूंगा थोड़ा काम है इसलिए कम वीडियो आ रहे है तो आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब करके रखना शेर करना लाइक करना मैं जल्द ही नई वीडियो लाऊंगा थेंक्यू